हमारे बीच में पूरू साल्चत अशोग तवर्दी आज अपने घर में वापिस आ गए हैं हर्यारा में मद्दान से दो दिन पहले एक नाटकिये घटना करम होता है बीजेपी के कदावर दलित नेता अशोग तवर कॉंग्रिस में शामिल हो जाते हैं तवर पहले भी कॉंग्रिस में रह चुके हैं हलागी अशोग तवर की ये नई जॉइनिंग साधा सुर्खियों में है वजह तवर की एंट्री से कॉंग्रिस के कई शेत्रिय शत्रपों का स्यासी गुनागनेत बिगरता दिखाई दे रहा है अब ऐसे क्यास है कि सेलजा ने बीते दिन सोनिया गांधी से मलाकात की थी और उस मीटिंग में अशोग तवर की भी चर्चा हुई और अगर ये सही है तो तवर सेलजा गुट को बड़ा फाइदा देते नजर आ रहे हैं पांच साल बाद अशोग तवर ने कॉंग्रेस में वापसी की है तवर की वापसी हर्याना में मद्दान से एक दिन पहले हुई है ऐसे में सवाल उठते हैं कि तवर की वापसी से किसे नुकसान और किसे फाइदा होगा वर्तमान में हर्याना में दो गुड़ इस समय चल रहे हैं पहला गुड़ भुपेंदर सिंग हुड़ा का और दूसरा गुड़ कुमारी सैलजा और रंदीप सूर्जेवाला का लेकिन अशोक तवर के जॉइनिंग से एक नेता ऐसे हैं जो बिल्कुल खुश नहीं नजर आ रहे हैं और वो हैं पुपेंदर सिंग हुड़ा वजह आपको बताते हैं अशोक तवर जब राहुल गांदी के साथ कॉंग्रेस में शामिल हो रहे थे तब मंच पर हर्याना के पूर्व सियम भुपेंदर सिंग हुड़ा भी थे सोशल मीडिया पर अब एक वीडियो जम कर वाइरल हो रहा है जिसमें हुड़ा तवर को तिर्ची नजर से देखते दिखाई दे रहे हैं हर्याना में अशोक तवर और भुपेंदर सिंग हुड़ा का सियासी अधावत जग जाहे रहा है तवर के कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष रहते हुए भुपेंदर सिंग हुड़ा के साथ 36 का आंकड़ा था और पार्टी में वर्चस्व को लेकर कई बार दोनों में विवाद भी हुआ भुपेंदर हुड़ा ने अशोक तवर को प्रदेश अध्यक्ष के पद से हटा कर ही दम लिया था 2019 के विधानसबा चुनाव में कॉंग्रेस ने हुड़ा को सियासी तवज्जो दी थी और तवर ने उस समय सोनिया गांधी के घर के बाहर विरोध प्रदर्शन कर दिया इसके बाद अशोक तवर ने कॉंग्रेस छोड़ दी और चुनाव में बीजेपी की मदद की थी इसके चलते कॉंग्रेस को हिसार के बेल्ट में अच्छा खासा नुकसान उस समय उठाना पड़ा था ऐसे में तवर के घर वापसी से कॉंग्रेस में गुट बाजी बढ़ सकती है जो भुपेंदर सिंग हुड़ा के लिए सियासी टैंशन बढ़ा सकती है हर्याना कॉंग्रेस में रंदीब सिंग सूर्जेबाला और कुमारी सेलजा एक गुट है तो दूसरा खेमा भुपेंदर सिंग हुड़ा का है सेलजा और हुड़ा के गुट के बीच सियासी वर्चस्व की जंग पहले से ही चल रही है ऐसा में भुपेंदर सिंग हुड़ा के विरोधी माने जाने वाले अशोक तवर की एंट्री कॉंग्रेस की गुट बाजी को अब और हवा दे सकती है यही वज़ा है कि अशोक तवर जिस समय कॉंग्रेस में शामिल हुए उस दुरान हुड़ा भी मंच पर मौजूद थे लेकिन हुड़ा ने आगे बढ़कर ना ही तवर का स्वागत किया और ना ही उन्हें कोई सियासी तवज्जो दी अब इससे समझा जा सकता है कि तवर की घर वापसी को लेकर भुपेंदर सिंग हुड़ा खुश नहीं है लेकिन तवर की वापसी से सैलजा को बड़ा फाइदा होता दिख रहा है क्योंकि दलित निताओं की संख्या बढ़ जाएगी अब कॉंगर्स चुनाव जीतती है या नहीं ये तो नतीजे बताएंगे पार्टी के खेमे में हो रही गुट बाजी में सैलजा बाजी मारती दिखाई दे रही है